गुड इवनिंग फ्रेंड्स, हम लोग कई एपिसोड से पिछले बातचीत कर रहे हैं MANUFACTURING से रिलेटेड। हमारे एयर कंडीशनर जो मैन्युफैक्चर किए जाते हैं तो किन किन स्टेजेस से वो गुजरते हैं। तो इनिशियल स्टेजेस में पार्ट्स बनते हैं, उसके बाद उसकी प्रॉपर टेस्टिंग होती है। तो आइए आज हम कुछ फाइनल पार्ट्स का देखते हैं और किस तरीके से हमारे किन स्टैंडर्ड्स पे एयर कंडीशनर टेस्ट किए जाते हैं। तो यहाँ पे एक ये स्ट्रेनर बन रहा है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर एक सिंपल जाली होती है और इसके आगे हमारी कैपिलरी लगती है। ये कैपिलरी में जाने वाली गंदगी को पहले से ही रोक लेता है और किसी तरह की भी गंदगी को कैपिलरी में एंटर नहीं होने देता। तो जहाँ पे कैपिलरी का यूज़ है ये स्ट्रेनर आपको ज़रूर मिलेगा। और ये हमारा कंडेंसर है। एल्युमिनियम कंडेंसर की पूरी हम लोगों ने बनते हुए देखा था कि किस तरीके से एल्युमिनियम कंडेंसर बनता है, मैन्युफैक्चर होता है। तो आइए इसकी बेंडिंग भी देख लेते हैं कि किस तरीके से इसको हम लोग बेंड करते हैं। तो यहाँ पे आपको बेंडिंग नजर आएगी किस तरीके से हम लोग इसे बेंड करते हैं। ये कितनी आसानी से, सिर्फ टेक्नोलॉजी है, अगर सही टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है तो हम चीज़ों को बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो ये एक एल्युमिनियम एलॉय कंडेंसर जिसको हम लोग बोलते हैं बन के तैयार हो गया। तो पूरा एक प्रोसेस है MANUFACTURING का, जगह जगह पे टेस्टिंग स्टैंडर्ड्स हैं, जगह जगह पे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हम लोग देखते हैं। और अब आइए हम लोग देखते हैं कि किन पैरामीटर्स के ऊपर हमारा एयर कंडीशनर टेस्ट किया जाता है। जो हम लोग बात करते हैं कि ये कहाँ पे जाके स्टार्ट होगा, और आप एयर कंडीशनर पे लिखा हुआ भी देखते हैं कि 220 वोल्ट से और 240 के बीच में काम करेगा या 210 से और 250 के बीच में काम करेगा। तो दोस्तों हम लोग इसको 190 वोल्ट्स तक ले जाके ड्रॉप डाउन करके चेक करते हैं। तो यहाँ पे एक एयर कंडीशनर जो कि सिंपल रोटरी एयर कंडीशनर है, इन्वर्टर नहीं है, नॉन इन्वर्टर है, उसको टेस्ट किया जा रहा है। तो यहाँ पे हम आपको स्टैंडर्ड्स दिखाना चाहेंगे। देखिए चेंजेस आ रहे हैं और वोल्टेज इस वक्त एक सौ नब्बे, एक सौ बानबे के आसपास है, एक सौ नब्बे, बानबे, एक तिरानबे के आसपास है। एम्पियर इस वक्त 13.4 है और 2.4 किलोवाट ये एयर कंडीशनर ले रहा है। तो यहाँ पे हमको एक चीज़ और भी दिखती है कि जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ेगा तो वोल्टेज बढ़ जाती है और वोल्टेज एक सर्टेन लिमिट से नीचे आ जाएगा तो वोल्टेज जो है वो रिड्यूस होती है। अब ये वोल्टेज को और रिड्यूस किया गया है और ये इसकी लास्ट लिमिट है। हम लोग 190 वोल्ट्स तक एयर कंडीशनर को रिड्यूस करके चेक करते हैं।
तो जो भी ACs आपके पास पहुंचते हैं, कहीं ना कहीं वो बहुत टफ टेस्टिंग से हो के गुजरते हैं। अभी नेक्स्ट वीडियोस में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि कंडेंसर पे कैसे लोड डाल के टेस्ट करते हैं, कूलिंग कॉइल पे कैसे लोड डाल के टेस्ट करते हैं। तो आगे वीडियोस देखते रहिएगा दोस्तों, अपने साथियों के साथ शेयर भी कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मालूमात हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें अपनी काम करने की जो क्षमता है उसको बढ़ाएं और ख़ास तौर से जो वो लोग डिफेक्ट्स और रिपेयरिंग करते हैं उसको भी बेहतर कर सकें। Thank you दोस्तों।